दोस्तों ये देखें, यहाँ से देखें आप, ये काट लिए हैं चार झुंड और मैंने जो मैं काटता हूँ जिस तरह से, ये छोटे छोटे छोड़ दिए हैं। एक यहाँ बीच का झुंड ख़राब हो गया होगा, एक, दो, तीन, चार। दोस्तों चार झुंड काट दिए हैं, ट्वेल्व के पिछले हिस्से में भी हवा लग जाएगी यहाँ। और जो ये दूर से देखें, जो ये गन्ना सूखा है, इसमें भी हवा लग जाएगी यहाँ, क्योंकि ये गिरने लगा था इस तरफ़। और इसने ट्वेल्व की जो ये मिट्टी है कटने नहीं दी। और दोस्तों देखो यहाँ नहीं था तो ये बारिश में मिट्टी कट गई इधर से। तो इसे आप ढांग में लगा सकते हैं। आपके पास में तालाब हो, कोई बड़ी नाली हो, कहीं पानी रिश्ता हो, आप इसे लगा दें, आपको बहुत बेनिफिट देगा। फ्री का चारा है। और फिर गन्ने के खूड़ में इसमें थोड़ा सा गैप रखें, जैसे ये नीचे के गन्ने थे ये यहाँ ख़राब हो गई है, देखें अभी छिद्दे छिद्दे हो गए, तो फिर ये अभी धूप लगेगी इधर से, इस ज़मीन में काफ़ी अच्छा हो जाएगा। यहाँ से फटाफट पानी की बोतल उठा के ट्रैक्टर देखें वो भर गई है बुग्गी इसमें चार में। तो अब आ गया देखो चार आंख में बुग्गी भर गई है, बहुत बढ़िया। और सुमरू बाबा भी आ गए थे गन्ना बांधते हुए। और अब देखो यहाँ से निकल जाते हैं, ये चार बोझ हो गए हैं चार आंख में, बहुत बढ़िया। आप ट्रैक्टर स्टार्ट करके यहाँ से निकल चलते हैं। दोस्तों अब चल पड़े हैं, बबलू भाई ट्रैक्टर लेके चल रहे हैं, मान नहीं रहे हैं, जिद करने हैं कि मैं ले चलूँगा। और देखें और देखें डाउन डाउन बैटरी में और चार्ज में इतना फ़र्क रहता है, बड़े मैसी की उतार के रख दिए इस पर, उसे चार्ज पर लगा देंगे। चलो जी। ओहो हाँ रे जी क्या कहने हैं। चलो जी चलो, बहुत बढ़िया। एक बार मैं यहाँ देखूँगा पत्ते नीचे तो नहीं घिसड़ रहे। हाँ रोकिए एक बार रोकिए, इसे आगे करूँगा जरा सा। बबलू भाई चले गए हैं। और ये देखें गन्ना ट्रैक्टर से ही अंदाजा लगा लें आप गन्ना कहाँ जा रहा है। और जबकि जहाँ हम खड़े हैं वहाँ से एक तक डेढ़ डेढ़ मीटर नीचे गहरे खेत हैं। तो दोस्तों यही है कि अब बंधाई थोड़ी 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 धोरे धारे पर होती रहनी चाहिए। अगले महीने तो टोटल गन्ना बन जाएगा, फागण के भी जो गन्ने फरवरी के थे वो बन जाएंगे। पिंग पोंग चल रहे हैं बाइक लेके, घर आ गए हैं। और अब फटाक से चारा काट देते हैं। दोस्तों बिजली तो है नहीं, जनरेटर से काटेंगे। अब आपको दिखाते हैं काटते हुए फटाफट। दोस्तों देखें अभी जनरेटर चला के बबलू भाई ने शायद वीडियो बनाई है, पता नहीं मेरे फ़ोन में तो सीन है नहीं है नहीं। दोस्तों गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है, करीब पाँच दिन के बाद में धूप निकली है तो बर्दाश्त नहीं हो रही गर्मी बिल्कुल भी। और यहाँ भी देखें इन्होंने फिर दोबारा से ढेर लगा दिए हैं, टॉयलेट करके बुरा हाल कर दिया है सारे में। लेकिन दोस्तों चारा कर दिया है, अभी ये आधा बचा रह गया है मशीन के सामने थोड़े से में ही। इसमें दोस्तों बरकत बहुत है।
काफ़ी हो जाता है और बाकी इन्हें सबको थोड़ा आधा आधा तसले भूस में एक एक डेढ़ डेढ़ टोकरा मिला दिया है। इन्होंने दाना पानी जो अपनी सानी थी वो सुबह खाली थी, एक एक में करके गया था। ये देखें, इसे भी मिला दिया है और इसे भी मिला दिया है। सबसे ज़्यादा स्पीड इसकी है खाने की। सो ये अपना जल्दी, अब तो खैर कटड़ा है नहीं यहाँ, दूसरा लवारा कोई है नहीं, कटिया कोई निकाल लेंगे अब एक दो दिन में बाहर, उसकी मदर को रात को बाहर बंद करेंगे वहाँ, क्योंकि दोस्तों फिर झोटा हमारा सेल हो जाएगा। तो इसकी भी एक कमाल की बात बताऊँ, जैसे किसान भाई भी आ रहे हैं, इसे ज़्यादा पसंद कर रहे हैं तो किसान भाई इसके छत्तीस सैंतीस हज़ार रुपये लगा रहे हैं, करीब पाँच छः हज़ार रुपये सौदे में से भी घटा के लगा रहे हैं। तो दोस्तों हम क्यों ना दें, ऊपर से इसमें कमी बता रहे हैं, नहीं नहीं। तो दोस्तों हम व्यापारी से लिया था, व्यापारी को ही हम क्यों ना दें, जब व्यापारी हमें ऊपर से चार पाँच हज़ार रुपये रख के दे रहा है जितने का हमने लिया था, करीब सैंतालीस अड़तालीस हज़ार रुपये का वो मुझे इशारा कर गए हैं कि जब भी देना हो बता दियो, कावड़ के बाद में ले जाएँगे। वे भाड़े वाले को बेचे हैं, वे कटान में बेचे हैं, वे ऐसे व्यापारी हैं हमारे यहाँ के, किसान से लेकर किसान को बेचते हैं, हज़ार पंद्रह सौ बीच में बना लेते हैं। अब आप देखो सेहत भी इसकी काफ़ी अच्छी हुई, रंगत आ गई इस पर बढ़िया। ज़्यादा जैसे खुरी नहीं बंधी थी, ज़्यादा तड़स भी नहीं मान रहा था, क्योंकि दोस्तों मैंने इसके डर के मारे खुरी नहीं बंधवाई थी, क्योंकि हमारे यहाँ जल्दी जल्दी खुरी बंधवाने में दो तीन कटड़ों के पैर ख़राब हुए। ये भी कमजोरी मान रहा था, कभी मका स्टार्टिंग में ही गड़बड़ हो जाए और फिर ये हमें फावड़े से सारी खोपर मट्टी चढ़ानी पड़े, खोदनी पड़े। लेकिन दोस्तों नौबत ही नहीं आने दी, इसने जुताई इतनी बढ़िया कर दी करने की, और बारिश ऐसे टाइम पर आ गई, क्योंकि मैं अंश की मम्मी की वजह से फिर मट्टी नहीं चढ़वा पाया, क्योंकि पाँच दिन हम वहाँ रहे तो जाने से और वहाँ से निकलवाने दिन तक पाँच छः दिन ऐसे वेस्ट हुए हमारे। वेस्ट क्या हुआ वो तो वसूल ही हो गए, जो खेती के हिसाब से वेस्ट थे, लेकिन हमारे वसूल हो गए, सब कुछ ठीक हो गया ऊपर वाले की दुआ सर, आप सभी के आशीर्वाद से, कृपा से सबकी। तो दोस्तों यही है अपना इतना काम है, और बाकी किसान आदमी कभी भी अपनी सेहत के बारे में नहीं सोच। ये देखें, जब से आया हूँ एक घूंट पानी भी नहीं पिया है, इन्हीं में लग रहा हूँ। तो दोस्तों आगे पता नहीं बेचारों ने हमारे घर वालों ने सोचा नहीं था हमारे बारे में, क्या था उन्होंने सिस्टम नहीं ऐसा कर पाए या उनके बस में ही नहीं था या कुछ भी ऐसा था। तो दोस्तों हम जो हैं जल्दी दोनों भाई मिलकर एक पशु वाला सिस्टम ला रहे हैं कि वो एक पशु रहेगा, उसका बच्चा रहेगा, साइड में घोड़ा बैल झोटा अपने शौक के लिए कुछ भी रख लो, तो एक पशु वाला सिस्टम रखेंगे हम, हम अपना। वो सेल हो गया, कोई बात नहीं, जब जी करा बैल ले आए, जब जी करा घोड़ा बांध लिया लेके, जब जी करा झोटा बांध लिया। तो दोस्तों ऐसे ही सिस्टम रखेंगे जिससे यहाँ बाहर ही दूध वाला इधर रहो जा और बाकी खुले वाला इधर रहो जा। बाकी दोस्तों भीतर आपने देखा है बिल्कुल नरक है, कितनी भी सफाई कर लो दुर्गत है, पशु खुश नहीं रहता, ना धूप लग रही है ना ओस लग रही है। तो दोस्तों यही है कि पता नहीं घर वालों के बस में था नहीं था, या उन्होंने ऐसे ही सोचा कि इन्हें गोबर में ही फंसा कर रखो, फिर ये कहीं भागेंगे नहीं, आस की नहीं करेंगे, शराब नहीं पिएंगे। लेकिन दोस्तों बात तो आप ये भी देखो कि जब इस काम को करते करते हमें बाहर भी जाना है। अब आपने देखा मोहित भाई आए, करीब आप वीडियो वीडियो में तीन चार बार आके चले गए और मैं उनके पास जा नहीं पा रहा, वो इधर उधर जाते हैं। क्योंकि दोस्तों कई बार ऐसी घटना घटी है कि पहाड़ों पर घूमने वालों के साथ में वहाँ के स्थानीय लोग और तीर्थ यात्रियों के साथ में बदतमीजी होती है बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों मोहित भाई ने एक बार ट्रेलर देख ही लिया था, मैं था और एक अपने साथी थे यादव जी, तो मोहित भाई भी साथ में ही थे। तो वहाँ उन्होंने जो था इनके मोहित भाई के ग्रुप के साथ में बदतमीजी कर दी, जो इनके फ्रेंड वगैरह जा रहे थे। अब शहर के आदमी हैं पढ़े लिखे, इतना मोहित भाई ने उस टाइम पर बॉडी वॉडी बनानी रखी थी। तो दोस्तों वहाँ ऐसा हुआ जब हमें लगा कि ये पहाड़ी लोग बदतमीजी करेंगे और पिटेंगे और लूटपाट करेंगे, तो दोस्तों हमने उनसे पहले ही हाथ छोड़ दिया उन पर, और मारपीट इतनी ज़बरदस्त हुई कि मतलब वहाँ मतलब सोलह सत्रह आदमी पिट गए ज़रा सी देर में। उन सोलह सत्रह में हम भी थे, उन्होंने भी हमें मारा, ऐसी बात नहीं। लेकिन उसी दिन से फिर मोहित भाई ने भी और, और सबने देख लिया कि अगर शरीर में दम है और फटाफट हो जा और फिर निकल लो। तो दोस्तों हमने देखा है आज के टाइम में पहाड़ों पर सबसे ज़्यादा बदतमीजी हो रही है, स्टूडेंट्स के साथ में लूटपाट हो रही है, मारपीट हो रही है, छोटे छोटे बच्चों को भी और लेडीज़ को धक्का दिया जाता है, मारपीट हो रही है। और गधे घोड़ों का तो पूछो ही मत ना, वहाँ क्या हाल कर दिया उन्होंने पैसे कमाने के चक्कर में। तो इस पर बहुत जल्दी ध्यान दिया जाना चाहिए। मैं वीडियो के माध्यम से ये बता रहा हूँ, मैं कई दिन से परेशान हूँ, क्योंकि हमारे भी जो लोग वहाँ घूमने गए थे उन्होंने भी आके यही बताया कि उन्होंने बहुत ज़्यादा बदतमीजी करी। लेकिन दोस्तों आपको पता है किसी को बर्दाश्त है, किसी को बर्दाश्त नहीं है। जिन्हें बर्दाश्त नहीं थी वो वहाँ जिला वतन करी है। तो दोस्तों यही है, आप देखें हमारे ही भाई हैं गाँवों के जो वहाँ डिप्यूटिंग पहाड़ों से ऊपर है बॉर्डर पे, उन पहाड़ी लोगों को बचाए हुए हैं। और वो पहाड़ी लोग जो यहाँ से घूमने जाते हैं, दस रुपये की पाँच रुपये की बोतल के पचास और सौ रुपये देते हैं उन्हें, और वो उन्हें पीट रहे हैं और बदतमीजी कर रहे हैं और जलालत कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों मैं भी जब मैं हमारे साथ भी घटना जब घटी थी तो उन्होंने ऐसी बदतमीजी करी और एक फैमिली के ऊपर इस तरह से उन्होंने डंडे बरसाए और चांटे बरसाए उन्होंने कि जो एक छोटी सी बच्ची थी वो इतनी बुरी तरह चिल्लाई कि उसके प्राण निकल जाते, वो अपने घर वालों को पीटता देख के इतनी घबरा गई थी। तो दोस्तों बस वहीं खून खोल के रुका नहीं गया। अब गाड़ी चल पड़ी थी, मैंने कहा भाई गाड़ी रोको, थोड़ा हिसाब रह गया। उन्होंने कहा नहीं नहीं हिसाब तो हो गया। मैं कहा नहीं भाई हिसाब रह गया। फिर दोस्तों वहाँ हिसाब करा बड़े बढ़िया तरह, तब फिर आगे हम गए नहीं आगे। अब हमने यही कर रखा है दोस्तों, हम हरिद्वार तक ही जाते हैं, ऊपर हम पहाड़ों पर नहीं जाते, क्योंकि आपको पता ही है, पता नहीं कौन कहाँ किस टाइम अपनी खुंदस निकाल ले। तो यही है दोस्तों, कोई बहुत सी बात ऐसी होती है जिन्हें कभी भी बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। आपके, आप कर सकते हो, आप रोक सकते हो, और आपके सामने कोई फैमिली पिट रही है, सीधे साधे लोग हैं और स्थानीय लोग उन्हें पीट रहे हैं, लूटपाट कर रहे हैं, कम से कम यार तुम बदले में उन्हें मत पीटो, उनकी जान तो बचाओ।
उन्हें सपोर्ट करो। फिर दोस्तों वो फैमिली पूरे रास्ते हमारे गाड़ी के कभी आगे कभी पीछे ही रहे वो, और कुछ टाइम पहले वो हमसे बात भी नहीं कर रहे थे। तो ऐसा ही हो जाता है दोस्तों, जिससे विचार मिल गया वही अपना है। तो इस चीज़ पर बहुत ध्यान दें, अगर आपके मन में कोई भी बात है और आप देख रहे हैं वीडियो के माध्यम से और पहाड़ों पर जाने वालों के साथ में बदतमीजी हो रही है तो इसे तुरंत रोक दिया जाए, नहीं तो बहुत लंबी लड़ाई लड़ी जाएगी इसके लिए, क्योंकि मैदान का आदमी वहाँ जाता है तभी उन्हें रोटी मिलती है। और सौ रुपये के पाँच सौ रुपये दे के आते हैं, और पाँच सौ के पाँच हज़ार, और पाँच हज़ार के पचास हज़ार, और पचास हज़ार के पाँच लाख दे के आते हैं वहाँ, तब जाके उन पत्थर के उनके खाना बनता है। तो दोस्तों यही बात है, इसी बात के लिए मैंने इन्हें भी समझाया अपने घर वालों को कि पूरे इंडिया में बहुत जगह हैं, अपने आसपास में घूमो और करो। तो फिर मैं विदेश का विरोधी था, लेकिन विदेश में कुछ टूर एंड ट्रेवल्स एजेंसी इतना बढ़िया पैकेज दे रही है, इतनी, क्योंकि पैकेज से अगर आप जाओगे तो आपको इंटरनेशनल सिक्योरिटी मिलेगी, अगर आप अलग से जाओगे तो नहीं मिलेगी। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें, टूर एंड ट्रेवल्स के माध्यम से ही जाएं, अलग बिल्कुल ना जाएं। वो छोटे छोटे बच्चियों को और बच्चों को भी नहीं बकसते, उन्हें भी मारते हैं वो, तो इसलिए बहुत ध्यान रखें। और आगे जो भी आपके विचार हैं ज़रूर दें। धन्यवाद, जुड़े रहिए।